नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है देश की सभी बड़ी मंडियों के आज के आलू के ताज़ा भाव में। जी हाँ दोस्तों, आज हो चुका है तेरह नवंबर 2020। देश की सभी बड़ी मंडियों में आलू के हाल फिलहाल में क्या भाव चल रहे हैं, जो मंडियां हाल फिलहाल में खुली है उन्हीं के भाव हम आपको बताने वाले हैं। इसी के साथ आपको छोटी दिवाली की आपको सभी को शुभकामनाएं, आपको परिवार को शुभकामनाएं। हम बात करने वाले हैं कि पिछले सप्ताह की तुलना इस सप्ताह में कितना उछाल है वो आलू के भाव में देखने को मिला, आगे कितना मिल सकता है, कितना कंपैरिजन है, साथ ही अभी तक आपके भाव कितने कौन सी मंडी में पिछले सप्ताह देखने को मिले हैं, पिछले दिनों देखने को मिले हैं, पूरी जानकारी कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक जरूर कर दें, अपने साथी किसान भाइयों के साथ भी इस वीडियो को जरूर जरूर शेयर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल को पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि लगातार देश की बड़ी मंडियों के ताज़ा सही और सटीक भाव हम आप तक सबसे पहले पहुंचाते हैं। साथ ही अगर आप अपना आलू बेचना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पूरी जानकारी जरूर जरूर लिख दें, ताकि हमारे साथ जो भी व्यापारी भाई आपके आसपास के जुड़े हुए हैं आपसे डायरेक्ट कॉन्टेक्ट करके आपके आलू अच्छे दामों पर खरीद सकें। तो दोस्तों आज के हम सभी बड़ी मंडियों के ताज़ा सही और सटीक भाव देख लेते हैं। शुरू करते हैं उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश की दोस्तों बात करें आगरा मंडी की, दोस्तों आगरा मंडी में आपके पच्चीस सौ पचास से लेकर अट्ठाईस सौ रुपये आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों बात करें अलीगढ़ मंडी में तो उनतीस सौ पचास से तीन हज़ार पचास पर क्विंटल आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों हम बहराइच की बात करें तो यहाँ अट्ठाईस सौ बीस से आपके उनतीस सौ चालीस। वही दोस्तों बलिया की बात करें उनतीस सौ नब्बे से लेकर इकतीस सौ बीस तक आपका आलू बिक रहा है। वही दोस्तों बात करें बाकी बड़ी मंडियों के औसत भावों की तो दोस्तों लगभग यहाँ तीस रुपये किलो तक आपके आलू है वो थोक के भाव में बिक रहे हैं, यानी तीन हज़ार क्विंटल तक आपके आलू है वो हाल फिलहाल में बिक रहे हैं। तो यहाँ अच्छे खासे भाव हम मान सकते हैं, आगे भी इनमें उछाल देखने को मिलने वाला है। वही दोस्तों हरियाणा की बात कर लेते हैं। हरियाणा की दोस्तों यहाँ बात करें तो यहाँ औसत भाव हम आपको बता देते हैं। यहाँ औसत भाव यहाँ दो हज़ार रुपये से लेकर है यहाँ लगभग पच्चीस सौ रुपये तक पर क्विंटल है वो हरियाणा में आपके आलू के ताज़ा भाव चल रहे हैं। मध्य प्रदेश की दोस्तों बात कर लेते हैं। मध्य प्रदेश की गुना मंडी में 950 से लेकर 1500 रुपये तक, हरदा मंडी में 3000 से लेकर 3500 रुपये, इंदौर मंडी में 1000 से लेकर 3200 रुपये। वही दोस्तों बाकी मंडी में 3500 रुपये तक आपका है आलू यहाँ मध्य प्रदेश में बिक रहा है। महाराष्ट्र के दोस्तों आपको भाव बताते हैं, नासिक में आपके इक्कीस सौ रुपये से लेकर छत्तीस सौ पचास रुपये। वही दोस्तों यहाँ Mumbai onion and potato market में आपके सत्ताईस सौ लेकर से लेकर पैंतीस सौ रुपये तक आपका हाल फिलहाल में आलू बिक रहा है। औसत भावों की बात करें तो यहाँ छत्तीस सौ रुपये तक आपके ही सोलापुर मंडी में आपके आलू बिक रहे हैं।
वही दोस्तों पंजाब की बात करते हैं तो पंजाब की आदमपुर मंडी में बाईस सौ रुपये से लेकर चौबीस रुपये, अंजाला की मंडी में अट्ठाईस सौ रुपये से लेकर उनतीस सौ रुपये। औसत भाव की बात करें तो यहाँ भी चौंतीस सौ रुपये तक आपका मैक्सिमम है वो आलू बिक रहा है, यानी पंजाब में आपकी आलू की आवक अभी ज़्यादा हो रही है। वही दोस्तों राजस्थान की बात करते हैं तो राजस्थान की अजमेर मंडी में पच्चीस सौ रुपये से लेकर आपका अट्ठाईस सौ रुपये तक आलू बिक रहा है। चूरू मंडी में दो हज़ार रुपये से लेकर आपके तीन हज़ार रुपये, सीकर की मंडी में दो हज़ार रुपये से लेकर इक्कीस सौ रुपये तक आपका हाल ही फिलहाल में आलू बिक रहा है। यानी कुल मिलाकर कहें तो अच्छा खासा उछाल है वो भी देखने को मिला है। आगे भी किसान भाई को देखने को आलू के भाव में मिलने वाला है।